Hello friends, welcome to our channel E Mentor. आज की वीडियो में हम लोग तीन टॉपिक को डिस्कस करेंगे। First one is producer equilibrium, then break even point and then shut down point. तीनों ही टॉपिक बहुत छोटे छोटे से हैं, अगर इनसे क्वेश्चन आया तो टू मार्क्स आपके पक्के हैं। ठीक है, काफी इजी टॉपिक है। So let's start our today's session. पहला आता है हमारे पास प्रोड्यूसर Equilibrium. तो प्रोड्यूसर Equilibrium का मतलब होता है एक ऐसी कंडीशन जब प्रोड्यूसर को क्या होगा, मैक्सिमम प्रॉफिट होगा। जब प्रोड्यूसर को मैक्सिमम प्रॉफिट होगा उस कंडीशन को हम लोग कहेंगे कि वो क्या है, प्रोड्यूसर का क्या है, Equilibrium Point है। वो पॉइंट क्या है, प्रोड्यूसर का Equilibrium Point. वहाँ पे प्रोड्यूसर सेटिस्फाई है। ठीक है, उस पॉइंट पे उतना प्रोडक्शन करके प्रोड्यूसर को मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन मिल रही है क्योंकि उसको उस पॉइंट पे मैक्सिमम प्रॉफिट मिल रहा है। ठीक है, तो प्रोड्यूसर Equilibrium के लिए दो कंडीशन नेसेसरी है। First one is M R, M R यानी कि मार्जिनल रेवेन्यू मार्जिनल कॉस्ट के इक्वल होना चाहिए, और दूसरी कंडीशन क्या है, मार्जिनल कॉस्ट इज राइजिंग। ठीक है, ये दोनों ही कंडीशन इंपॉर्टेंट है। ठीक है, ये दोनों ही कंडीशन होनी चाहिए, तब हम उस पॉइंट को कहेंगे कि वो क्या है, प्रोड्यूसर का Equilibrium Point है। ठीक है, मतलब अगर पेपर में आपके क्वेश्चन आया, एमसीक्यू आएगा, तो ऑप्शन में यही देगा एग्जामिनर कि प्रोड्यूसर Equilibrium होने के लिए क्या क्या कंडीशन नेसेसरी है। Option A M R is equals to M C, option B M C is rising, option C होगा बोथ आर नेसेसरी, और ऑप्शन डी हो जाएगा नाइदर वन। ठीक है, तो हमें ऑप्शन सी, सी टिक करना है कि बोथ, ये दोनों ही कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए, उस चीज को हम लोग कहेंगे कि प्रोड्यूसर का Equilibrium है। ठीक है, तो ये क्या है, एम आर, यानी कि एम आर मतलब मार्जिनल रेवेन्यू, क्या मतलब कि एक और यूनिट सेल करने पे मुझे कितना रेवेन्यू मिला, वो किसके इक्वल होना चाहिए कि एक और, एक और लेबर एम्प्लॉय करने पे या फिर एक और यूनिट प्रोड्यूस करने पे मुझे कितनी कॉस्ट हुई। ठीक है, तो एक और सेल करने पे रेवेन्यू और एक और प्रोड्यूस करने पे मुझे जो कॉस्ट हुई वो इक्वल होनी चाहिए। जब ऐसा होगा तो प्रोड्यूसर Equilibrium होगा। साथ में क्या होना चाहिए, जो एमसी, एमसी कर्व क्या थी हमारे पास, यू शेप थी ना। ठीक है, एमसी कर्व यू शेप थी, तो उसमें हमने कहा यू शेप एन की ऐसे, तो ऐसे में जब एमसी हमारे पास राइजिंग, राइजिंग यानी कि इस वाले पोर्शन में लेटर वन पार्ट में एमसी राइजिंग है ना, तो इस चीज को कहेंगे हम लोग कि एमसी राइजिंग होना चाहिए, मार्जिनल कॉस्ट हमारी बढ़ती हुई होनी चाहिए, उस कंडीशन को हम लोग क्या कहेंगे, प्रोड्यूसर का Equilibrium, Equilibrium Point. ठीक है, फाइन। um, इसको भी हम और अच्छे से डायग्राम से भी देखते हैं। ठीक है, प्रॉफिट, प्रॉफिट क्या होता है हमारे पास, प्रॉफिट को हम लोग पाई से डिनोट करते हैं। ठीक है, प्रॉफिट क्या होता है हमारे पास, टोटल रेवेन्यू, यानी कि मुझे जितनी सेल्स करके मिला minus total cost जितनी मेरी कॉस्टिंग हुई, उसी को हम लोग क्या कहेंगे? प्रॉफिट कहेंगे कि सेल्स माइनस कॉस्ट कितना मुझे सेल करके मिला माइनस कितनी उस आ, उस पर मेरी कॉस्टिंग आई थी कितनी लागत आई थी उसको हम क्या कहेंगे? नेट प्रॉफिट तो total revenue minus total cost is net profit ठीक है? तो टोटल कॉस्ट में हमारे पास क्या आता है? टोटल वेरिएबल कॉस्ट भी और टोटल फिक्स्ड कॉस्ट भी। ठीक है? टोटल कॉस्ट में दोनों इंक्लूड होता है हमने पढ़ा था कॉस्ट के चैप्टर में कि टोटल कॉस्ट में क्या था? टोटल वेरिएबल कॉस्ट भी और टोटल फिक्स्ड कॉस्ट भी। ठीक है? जब हम लोग ये दोनों चीज़ें टोटल कॉस्ट को अपना कवर कर पा रहे होंगे अपने टोटल रेवेन्यू से, तब उसके बाद जो बचेगा उसको हम क्या कहेंगे? अपना नेट प्रॉफिट। अपनी कॉस्ट कवर करने के बाद जो बचेगा हमको, उसको हम क्या कहेंगे? अपना नेट प्रॉफिट। फाइन ठीक है। अभी जो हमने अबव टू कंडीशन पढ़ी M R is equals to M C and M C is rising इसी को भी हम लोग क्या करते हैं? अच्छे से एक्सप्लेन करते हैं और इसको डिराइव करते हैं। ठीक है? बेसिकली आपके लिए लर्न करना इंपॉर्टेंट है, इसको लर्न कर लेना M R equals to M C and M C is rising इसका रीजन क्या है, क्यों होता है ऐसा, इसको भी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। बट एट द एंड आपको ये लर्न करना है कि एम आर एम सी के इक्वल होगा Equilibrium Point पे और एम सी राइजिंग होना चाहिए। ठीक है? इससे आपके मार्क्स कंफर्म अगर ये क्वेश्चन आता है पेपर में तो। ठीक है तो अब हम इसका रीजन देख लेते हैं कि ऐसा क्यों है, यही दो कंडीशन क्यों है हमारे पास। ठीक है, हमने दो कंडीशन क्या बोली कि एम आर हमारे पास एम सी के इक्वल होना चाहिए फर्स्ट कंडीशन, और दूसरी कंडीशन एम सी इज राइजिंग। अभी हम इस कंडीशन का रीजन देख लेते हैं। ठीक है, तो हमने बोला प्रॉफिट क्या होता है हमारे पास, profit is nothing but total revenue minus total cost. ठीक है, तो इसलिए हम लोगों ने क्या किया, टोटल रेवेन्यू और टोटल कॉस्ट की कर्व ड्रॉ कर ली एक ही ग्राफ के अंदर। ठीक है, तो हम लोग यहाँ पे देखें ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस। ठीक है, लास्ट वीडियो में हम लोगों ने रेवेन्यू चैप्टर जब पढ़ा था तो हमने रेवेन्यू में देखा था टोटल रेवेन्यू की जो कर्व है परफेक्ट कंपटीशन में। अभी हमने जो ये सारा पढ़ रहे हैं, ये किस, ये कब का पढ़ रहे हैं, जब परफेक्ट मार्केट होती है, मतलब जिसमें प्राइसेस क्या होते हैं, कांस्टेंट होते हैं, वो वाली मार्केट जिसमें प्राइसेस कांस्टेंट होते हैं, उस वाले केस में हम लोग कंडीशंस को देख रहे हैं। ठीक है, तो उसमें टोटल रेवेन्यू की कर्व जो थी वो क्या थी हमारे पास, कांस्टेंट थी एंड अपवर्ड स्लोपिंग थी, because it is increasing at a constant rate, क्योंकि प्राइसेस यहाँ पे क्या है, कांस्टेंट थे। ठीक है, तो इसको हमने as a straight line upward slope, upward sloping इसको ड्रॉ किया है। ठीक है, ये तो हमारे पास टोटल रेवेन्यू की कर्व। टोटल कॉस्ट कर्व हमने डिस्कस किया था कॉस्ट के चैप्टर में, it is first increasing at decreasing rate and then increasing at increasing rate, क्योंकि स्टार्टिंग में हमको कॉस्ट कम पड़ती है, क्योंकि स्टार्टिंग में हमको प्रोडक्टिविटी, हमने पढ़ा था ना प्रोडक्टिविटी हमको यानी कि एफिशिएंसी अच्छी मिलती है लेबर की, और फिर लेबर की एफिशिएंसी बाद में कम हो जाती है तो कॉस्ट बढ़ जाती है, इंक्रीजिंग एट इंक्रीजिंग रेट। और इसको हमने यहाँ से क्यों स्टार्ट किया था, क्योंकि जो ये वाला एरिया था ये कौन सा था हमारे पास, टोटल फिक्स्ड कॉस्ट का था, वो एक कांस्टेंट फिगर थी जो कि इतना कॉस्ट हो गई है। ठीक है, ये टोटल फिक्स्ड कॉस्ट वाला एरिया था, इसलिए हमने इसको ऊपर से स्टार्ट किया था। I hope कि रिवाइज करने में आपको याद आ गया होगा टोटल कॉस्ट का हमने इसको ऐसे ही ड्रॉ किया था। ठीक है, तो हमने इसको ऐसे ड्रॉ किया, टोटल रेवेन्यू को टोटल कॉस्ट का को हमने एक ही ग्राफ में ड्रॉ किया। तो जो फर्स्ट स्टेज है, अब इस स्टेज में क्या है हमारे पास, यहाँ पे क्या है? टोटल कॉस्ट बड़ी है हमारे पास टोटल रेवेन्यू से। जब कॉस्ट बड़ी है रेवेन्यू से तो यानी कि ये वाला एरिया तो प्रॉफिट का नहीं है स्टार्टिंग में तो हम लोग कह सकते हैं कि स्टार्टिंग में जब बिज़नेस ओपन होता है बिज़नेस स्टार्ट होता है तो उसको स्टार्टिंग में कॉस्ट ज़्यादा होती है, ठीक है? स्टार्टिंग में उसको क्या होता है मतलब इतना प्रॉफिट वो नहीं कमा पाता, स्टार्टिंग में उसको प्रॉफिट नहीं होता। वो तो जैसे जैसे उसका बिज़नेस सेटअप होता है, लोगों को पता चलता है, बिज़नेस ग्रो करता है, तब हमको फाइनली प्रॉफिट होना स्टार्ट होता है। तो यानी कि लेटर स्टेज में, लेटर स्टेज में हम लोग देख पा रहे हैं इस एरिया में टोटल रेवेन्यू, ये देखो रेड लाइन, रेड लाइन ऊपर की तरफ़ है ना, यानी कि टोटल रेवेन्यू बड़ी है हमारे पास टोटल कॉस्ट से। तो यानी कि जो ये वाला एरिया है, ये वाला एरिया कौन सा है हमारे पास, ये प्रॉफिट का एरिया है, ये प्रॉफिट का एरिया है, ठीक है। तो यानी कि प्रोड्यूसर Equilibrium क्या था, मैक्सिमम प्रॉफिट, ठीक है। तो प्रोड्यूसर को क्या चाहिए, Equilibrium. तो यानी कि इस एरिया में जब वो इतना आउटपुट प्रोड्यूस कर रहा है तो वो और करेगा, क्योंकि उसको प्रॉफिट हो रहा है, वो और करता जाएगा, वो और आउटपुट प्रोड्यूस करता जाएगा। वो कहाँ तक प्रोड्यूस करेगा आउटपुट, इस पॉइंट तक, क्योंकि यहाँ पे उसको क्या है, प्रॉफिट मिलना अब बंद हो गया, total revenue total cost curve के इक्वल हो गया इस पॉइंट पे। इक्वल यहाँ भी था, बट यहाँ पे क्या था, पहले वो लॉसेस सफर करता आया, अब उसको प्रॉफिट होना स्टार्ट होना था, तो यहाँ पे वो प्रोडक्शन को बंद नहीं करेगा, वो और प्रोडक्शन करेगा करेगा करेगा, ये सारा प्रॉफिट रियलाइज करेगा, वो यहाँ तक प्रोडक्शन करेगा, ठीक है, इस पॉइंट तक, इस आउटपुट तक वो प्रोड्यूस करना पसंद करेगा, क्योंकि यहाँ तक क्या है, उसका प्रॉफिट उसको मिलता जा रहा है। तो यानी कि ये वाला पॉइंट जहाँ पे टीसी टोटल कॉस्ट हमारे पास टोटल रेवेन्यू के इक्वल है, इस पॉइंट पे total revenue is equal to total cost हो रही है, ठीक है। तो इसी के कोरस्पॉन्डिंग हम लोगों ने क्या ड्रॉ किया, एमआर और एमसी की कर्व को, ठीक है। तो वही हमने परफेक्ट कंपटीशन में जब परफेक्ट मार्केट होती है, M R is equal, M R क्या होता है हमारे पास, एक कांस्टेंट स्ट्रेट लाइन थी, ठीक है, क्योंकि M R is equals to average revenue is equals to price, इसका एक ही ग्राफ था क्योंकि ये कांस्टेंट थे हमारे पास। परफेक्ट मार्केट के केस में क्या थे हमारे पास, परफेक्ट कंपटीशन में ये कांस्टेंट थे, ठीक है। तो इसको हमने as a straight line draw किया है, रेड कलर से हमने इसको दिखाया है। और जो मार्जिनल कॉस्ट कर्व थी ये क्या थी हमारे पास, यू शेप थी, इसको हमने कॉस्ट चैप्टर में पढ़ा था। तीन कर्व्स हमारे पास यू शेप थी, marginal cost curve, average cost curve and average variable cost curve. मैंने बोला था कि कॉस्ट कर्व को अच्छे से सारे ड्रॉ करके देखना, तभी अच्छे से लर्न होगा। तो मार्जिनल कॉस्ट कर्व क्या थी हमारे पास, यू शेप थी, कि पहले हमको कॉस्टिंग कम पड़ती है, फिर कॉस्टिंग हमको ज्यादा पड़ती है, ठीक है। अब देखिए हम लोग इस वाले पॉइंट पे हमने हमने बोला कि ये वाला पॉइंट हमको क्या देता है, वो वाला आउटपुट, ये वाला पॉइंट पे इतना आउटपुट प्रोड्यूसर प्रोड्यूस करना चाहेगा, क्योंकि यहाँ पे उसको मैक्सिमम प्रॉफिट हो रहा है। अब इसके बाद उसको प्रॉफिट होना बंद हो जाएगा ना, तो इतने पॉइंट तक प्रोड्यूसर प्रोड्यूस करेगा। तो यानी कि इस पॉइंट तक जब हमारे पास एम आर एम सी के इक्वल हो चुका होगा, ये वाला वो पॉइंट आ गया जब हमारे पास जो एम आर है वो एम सी के इक्वल हो चुका होगा और एम सी इज राइजिंग. ये देखो इस एरिया में क्या है हमारे पास, एम सी क्या है, राइजिंग है, ठीक है? इसलिए ये दो कंडीशन होती है प्रोड्यूसर Equilibrium के लिए। यही रीजन है कि एम आर एम सी के इक्वल होना चाहिए और एम सी राइजिंग होना चाहिए। अब हम देखें एम आर जो एम सी की है, वो इस पॉइंट पे भी इक्वल है। ठीक है, ध्यान से देखना, जो एम आर एम सी के है, वो इस पॉइंट पे भी इक्वल है बट यहाँ पे जो एम सी है, वो क्या है डाउनवर्ड उसमें है। ठीक है फॉलिंग उसमें है डाउनवर्ड उसमें है तो हम लोग इस पॉइंट को Equilibrium Point नहीं कहेंगे, क्योंकि यहाँ पे तो उसको क्या हो रहा है लॉसेज हो रहे हैं। हमने देखा ना ऊपर टोटल कॉस्ट बढ़ी है तो यहाँ पे तो उसको क्या हो रहे हैं लॉसेज हो रहे हैं। तो सिर्फ M R equals to M C हो, ऐसा जरूरी नहीं है, हमें दोनों कंडीशन चाहिए। दोनों कंडीशन क्या कि एम आर एम सी के इक्वल होना चाहिए और एम सी राइजिंग होना चाहिए, यानी कि ये लेटर स्टेज में एम सी राइजिंग होना चाहिए, तब हम लोग कहेंगे कि प्रोड्यूसर को प्रोड्यूसर का वो Equilibrium Point है। इतने पे वो जो उसका जो आउटपुट हो रहा होगा, इतना वो आउटपुट प्रोड्यूस करना चाहेगा। यहाँ पे उसको अच्छा प्रॉफिट मिलेगा, क्योंकि प्रॉफिट का एरिया ये वाला है हमारे पास, ये प्रॉफिट का एरिया है। ठीक है, फाइन, I hope कि समझ में आ गया होगा। ठीक है, नेक्स्ट है हमारे पास break even point. Producer equilibrium हमने डिस्कस कर लिया, दो कंडीशन है, M R equals to M C and M C is rising, इसको आपको लर्न कर लेना है अच्छे से। ठीक है, नेक्स्ट आता है हमारे पास Break Even Point. अब ये कौन सा पॉइंट है? Break Even वो पॉइंट है जहाँ पे a situation where firm is just covering all its cost. एक ऐसी सिचुएशन जब फर्म सिर्फ और सिर्फ अपने सारे खर्चे ही निकाल पा रही है, उसको हम लोग कहेंगे कि वो फर्म का क्या है, Break Even Point है। ठीक है, तो सारे खर्चे यानी कि उसको जितना टोटल रेवेन्यू मिल रहा है वो टोटल कॉस्ट के इक्वल है। Total revenue is equals to total cost. Revenue यानी कि उसको जितना सेल्स करके मिल रहा है वो सारा उसका खर्चे में चला जा रहा है। ठीक है, टोटल कॉस्ट में दोनों कॉस्ट आ रखी है, टोटल फिक्स्ड कॉस्ट भी और टोटल वेरिएबल कॉस्ट भी। ठीक है, तो हमने क्या किया, इन दोनों को क्वांटिटी से डिवाइड कर दिया। अब हमने दोनों क्वांटिटी से डिवाइड कर दिया तो क्या मिल गया हमको, average revenue is equals to average cost, क्योंकि हमको वो पॉइंट ड्रॉ करना था, तो हमने वो किसकी हेल्प से ड्रॉ किया, एवरेज रेवेन्यू और एवरेज कॉस्ट की हेल्प से हमने वो पॉइंट ड्रॉ किया, Break Even का पॉइंट। ठीक है, कि मतलब ये देखो ए आर और एम आर, इसकी कब हमारे पास हमने अभी डिस्कस किया, हॉरिजॉन्टल होती है, कांस्टेंट होती है, पैरेलल टू एक्स एक्सिस होती है हमारे पास। ये हम लोग कब करें, परफेक्ट मार्केट के केस में, परफेक्ट कंपटीशन जब होता है हमारे पास, जहाँ पे प्राइसेस क्या होते हैं, कांस्टेंट होते हैं। ठीक है, it's a horizontal line हो गया। एवरेज कॉस्ट कर्व हमारे पास यू शेप्ड होती है, ठीक है, मार्जिनल कॉस्ट भी यू शेप्ड, एवरेज कॉस्ट कर्व भी यू शेप्ड और एवरेज वेरिएबल कॉस्ट भी यू शेप्ड होती है हमारे पास। ठीक है, तो ये दोनों जहाँ पे मीट करेंगे उस पॉइंट को हम लोग क्या कहेंगे, इस पॉइंट को हम लोग कहेंगे ये Break Even Point है। ये प्रोड्यूसर का क्या है, Break Even Point है।
मतलब यहाँ पे आ, उसको फर्म को नाइदर लॉसेस नोर प्रॉफिट ना ही उसको मतलब कि नुकसान हो रहा है फर्म को और ना ही प्रॉफिट हो रहा है। ये वो वाला पॉइंट होता है break even point firm is just covering अपने सारी सिर्फ़ कॉस्ट को ही कवर कर पा रही है। ठीक है? तो यानी कि अगर पेपर में क्वेश्चन आता है तो Break Even Point कौन सा है? ठीक है? ऑप्शन वन है हमारे पास टोटल रेवेन्यू टोटल कॉस्ट के इक्वल है। ऑप्शन टू है हमारे पास एवरेज रेवेन्यू एवरेज कॉस्ट के इक्वल है। ऑप्शन थ्री है हमारे पास मार्जिनल रेवेन्यू मार्जिनल कॉस्ट के इक्वल है। ठीक है? और ऑप्शन फोर हमारे पास नन ऑफ़ दिस ठीक है? तो अब हमको टिक कौन सा करना है? हम लोग ऑप्शन अपना कौन सा टिक करेंगे? हम लोग अपना, हमारा आंसर होगा फ़र्स्ट वन टोटल रेवेन्यू जहाँ पे टोटल कॉस्ट के इक्वल होगा। ठीक है? पहले प्रेफरेंस हमको किसको देनी है? टोटल रेवेन्यू और टोटल कॉस्ट को हमको प्रेफरेंस देनी है। क्यों? क्योंकि ये हमने डिराइव किया है। एवरेज रेवेन्यू और एवरेज कॉस्ट के इक्वल होता है, ये हमने ये चीज़ डिराइव की है। कहाँ से डिराइव की है हमने? टोटल रेवेन्यू टोटल कॉस्ट से। ठीक है? तो फ़र्स्ट कंडीशन क्या है हमारे पास? टोटल रेवेन्यू टोटल कॉस्ट के इक्वल होना चाहिए। तो अगर ऑप्शन में ये भी है और ये भी है तो हम लोग किसको ठीक कहेंगे? हम लोग कहेंगे टोटल रेवेन्यू टोटल कॉस्ट को, वो हमारा Break Even Point है। अगर ये ऑप्शन में नहीं है, ऑप्शन में ये नहीं देता एग्जामिनर हमको, ठीक है, ये दे दिया और एक और समथिंग फोर्थ भी दे दिया कुछ और, तब हम लोग कहेंगे एवरेज रेवेन्यू एवरेज कॉस्ट के इक्वल है, वो हमारा Break Even Point है, ठीक है। लेकिन अगर ऑप्शन में हमारे पास टोटल वाला है, टोटल रेवेन्यू टोटल कॉस्ट, तो पहले प्रेफरेंस हमको उसी को देनी है, ठीक है। पहले प्रेफरेंस हमको किसको देनी है? टोटल रेवेन्यू टोटल कॉस्ट को, वो हमारा break even point, a point where firm is just covering all its cost, कि जितने जितने उसके खर्चे हो रहे हैं उतना ही उसको सिर्फ रेवेन्यू मिल पा रहा है, ठीक है। टोटल कॉस्ट में दोनों आ गई, टोटल वेरिएबल कॉस्ट भी, टोटल फिक्स्ड कॉस्ट भी, ठीक है। I hope कि समझ में आ गया होगा। और इसको हमने एसी और A R, average revenue average cost curve की हेल्प से ड्रॉ करके देख लिया कि वो कौन सा पॉइंट होता है, तो वो ये वाला पॉइंट होता है, ठीक है, फाइन। नेक्स्ट है हमारे पास shut down point. Shut down मतलब कि अब फर्म को इतना भी रेवेन्यू नहीं मिल पा रहा कि वो अपने जो फिक्स्ड कॉस्ट है, जो अपनी उसके जो फिक्स्ड कॉस्ट है, टोटल फिक्स्ड कॉस्ट, उसको कवर कर पाए। उसको मतलब कि बहुत कम रेवेन्यू मिल पा रहा है, उसकी जो सेल्स है वो बहुत कम हो रही है, तो यानी कि शट डाउन, उसको एक तरह से नुकसान हो रहा है। इस वाले इसमें क्या होगा हमारे पास, उसको लॉसेस होंगे, तो यानी कि उसका शट डाउन आ गया, बिजनेस अपने आप को क्या कर देगा, बंद कर देगा, शट डाउन। Break Even में फिर भी उसको चलो नुकसान भी नहीं हो रहा, प्रॉफिट भी नहीं हो रहा, तो बिजनेस चलता रहेगा कि चलो कोई नहीं, क्या पता फ्यूचर में हो जाए। लेकिन Shut down Point जब आ जाएगा तो बिजनेस अपने आप को क्या कर देगा, बंद कर देगा, क्योंकि यहाँ पे उसको क्या हो रहे हैं, लॉसेस हो रहे हैं, ठीक है। It's a situation where firm is just covering its variable cost, वो सिर्फ अपनी वेरिएबल कॉस्ट को कवर कर पा रही है। वेरिएबल कॉस्ट क्या थी, डे टू डे लाइफ वाली जो कॉस्ट थी, डे टू डे रूटीन की जो कॉस्ट थी, इलेक्ट्रिसिटी कॉस्ट, लेबर की कॉस्ट, ठीक है, रॉ मटेरियल की कॉस्ट, सिर्फ उसके जो डे टू डे रूटीन के खर्चे हैं सिर्फ उतना ही कवर कर पा रही है। वो अपने जो फिक्स्ड कॉस्ट थे उसके खर्चे थे यानी कि जो सेटअप कॉस्ट थी लैंड एंड बिल्डिंग की कैपिटल वगैरह, ठीक है, जो भी उसके सेटअप कॉस्ट था, उसको कवर वो नहीं कर पा रही है फिक्स्ड कॉस्ट को। तो यानी कि उसको जो टोटल रेवेन्यू जो उसको सेल्स करके मिल रहा है, वो किसके इक्वल है? टोटल वेरिएबल कॉस्ट के, ठीक है, वो किसके इक्वल है? टोटल वेरिएबल कॉस्ट के। तो ये हमारा क्या हो जाएगा? Shut down Point हो जाएगा। इन दोनों को हमने क्वांटिटी से डिवाइड कर दिया तो हमको क्या मिल गया? Average revenue average variable cost के, ठीक है। तो इसी को हम लोगों ने ग्राफ से ड्रॉ किया है। ये हॉरिजॉन्टल स्ट्रेट लाइन हो गई। हमने बोला average cost average variable cost दोनों ही यू शेप्ड होते हैं, पर एवरेज कॉस्ट बड़ी होती है। क्यों? क्योंकि एवरेज कॉस्ट में क्या होता है? Average fixed average fixed cost plus average variable cost दोनों इंक्लूड होती है एवरेज कॉस्ट के अंदर, ठीक है। तो यानी कि उसको यहाँ पे एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट वो कवर नहीं कर पा रहा है, सिर्फ एवरेज वेरिएबल कॉस्ट को ही वो कवर कर पा रहा है। तो इस पॉइंट को हम लोग क्या कहेंगे? ये फर्म का Shut down Point है। ये फर्म का क्या है? Shut down Point है, जहाँ पे एवरेज रेवेन्यू उसकी एवरेज वेरिएबल कॉस्ट के इक्वल होगा, ठीक है। उसको इतना भी रेवेन्यू नहीं मिल पा रहा है। जब अगर यहाँ पे था हमारे पास ये ए आर एम आर की लाइन जब यहाँ पे थी, यहाँ पे थी, ठीक है, तो ये हमारे पास ये वाला Break Even Point था, ये वाला Break Even Point था, और नीचे वाला क्या हो जाएगा? Shut down, कि उसको इतना भी रेवेन्यू नहीं मिल पा रहा है कि वो अपने फिक्स्ड कॉस्ट को कवर कर पाए, ठीक है। तो जब एवरेज कॉस्ट के इक्वल होगा तब Break Even Point, जब एवरेज वेरिएबल कॉस्ट के इक्वल होगा तो Shut down Point, ठीक है। पेपर में जब क्वेश्चन आएगा और ऑप्शन में अगर हम, हमको total revenue, total variable cost और ये दोनों दे रखी हैं, तो हमारे लिए आंसर कौन सा होगा? टोटल रेवेन्यू वाला, ठीक है, क्योंकि एवरेज वाला हमने ये डिराइव किया, ये डिराइव्ड पार्ट है हमारे पास, ठीक है। एक्चुअली कंडीशन क्या आती है हमारे पास कि टोटल रेवेन्यू हमारे पास टोटल वेरिएबल कॉस्ट के इक्वल होगा, ये हमारा Shut down का पॉइंट होता है। Shut down की क्या होती है? कंडीशन होती है कि जस्ट हम लोग अपनी वेरिएबल कॉस्ट को ही कवर कर पा रहे हैं। फाइन, I hope कि टॉपिक समझ में आ गए होंगे। इजी टॉपिक थे और छोटे छोटे टॉपिक थे, इनसे क्वेश्चन आ जाता है कई बार, ठीक है। फिर भी आपको कोई डाउट हो तो प्लीज आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। Thank you so much for watching the video.